हेलो, सो इस वीडियो में हम देखेंगे हिल क्लाइंबिंग अप्रोच के बारे में। सो वीडियो को बहुत डिटेल में शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जो हिल क्लाइंबिंग अप्रोच होती है इसके तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। दैट सबसे पहला तो ये एक लोकल सर्च एल्गोरिदम है, ठीक है। So it is a local search algorithm. Second is it uses the greedy approach, and third and most important is that there is no back tracking. मतलब कि अगर सर्चिंग करते टाइम कोई एक नोड अगर सिलेक्ट कर ली तो उसी नोड पे आगे एक्सपेंशन होगा, ऐसा नहीं है कि बैक ट्रैक करके कोई दूसरी नोड आप बीच में सिलेक्ट कर सकते हो। सो ये एक तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Hill Climbing Search के बारे में। अब जो Hill Climbing Search होती है it is a variation of generate and test method, ठीक है। सो ये है क्या, it is a variation of generate and test method in which the feedback from the test procedure is used to help the generator decide which direction to move in search space. So एक तरीके का वेरिएशन है जनरेट और जनरेट एंड टेस्ट मेथड का, जिसमें हम ये डिसाइड करते हैं कि कौन सी डायरेक्शन में मूव करना है। और यहाँ पे एक चीज़ आप याद रखना, that always moves in a single direction, always moves in a single direction. So जो भी डायरेक्शन आप एक बार ले लेते हो उसी डायरेक्शन के अंदर ये मूव करेगा। सो बेसिकली है क्या, अगर आप इसको इस तरह से देखते हो and let us say there is a hill, तो Hill Climbing Search क्या कहती है कि आपको बेस्ट पोजीशन पे पहुंचना है, ठीक है। और बेस्ट पोजीशन क्या है, अगर करंट पोजीशन से आप अपवर्ड्स डायरेक्शन में जा रहे हो तो वो बेस्ट पोजीशन है। तो सपोज आपने यहाँ से शुरू किया, ये आपकी अभी इस वक्त थी करंट स्टेट, तो एक एक करके आप इसमें आगे बढ़ते जाओगे और जो भी नेक्स्ट स्टेट आप जा रहे हो, जो भी कदम आप अगला रख रहे हो हिल के ऊपर, वो प्रीवियस वाले से चेक होगा। सपोज आप यहाँ पे पहुँचे और यहाँ पे जो ये है अब ये आपकी नेक्स्ट स्टेट है एक तरह से, या न्यू स्टेट है। तो आपको ये चेक करना है कि क्या ये न्यू स्टेट करंट स्टेट से अच्छी है। So if new state is better than current state, जो कि इस केस में क्या होगा, अगर नई पोजीशन जो है पुरानी पोजीशन से अपवर्ड्स डायरेक्शन में है, so if new state is better than current state, then new state becomes the current state. Simple सी चीज़ है। अब इसमें एक चीज़ याद रखना कि जैसे ही एक बेकार स्टेट मिलेगी ये एल्गोरिदम वहीं पे रुक जाएगा। दैट मीन्स व्हाट, आप बढ़ते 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 टॉप ऑफ द हिल पे पहुंच गए इधर। अब यहाँ पे जो आपकी ये करंट स्टेट है, अब जब नई स्टेट आएगी वो थोड़ी सी नीचे होगी, which will be not better than the previous state, तो आपका एल्गोरिदम यहीं पर रुक जाएगा। This will be your, uh, ending of the algorithm, और जो आपकी सर्च है वो यहाँ पे एंड हो जाएगी। सो, इसलिए इसको हिल क्लाइंबिंग बोलते हैं कि हम एक डायरेक्शन के अंदर ही सर्च करते हैं, और जैसे कि हिल से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि आप हिल पे चढ़ रहे हो, आपका एम क्या है, आपको हिल की टॉप पे पहुंचना है, बट आपको कुछ अगर नहीं दिख रहा तो आप क्या ऐसे करोगे, आप चढ़ते जाओगे, जैसे आपको लगेगा कि आप ऊपर चढ़ रहे हो तो आप चढ़ते जाओगे, बट जैसे आपको लगेगा कि आप नीचे जा रहे हो आप वहीं पर रुक जाओगे। So that is hill climbing search. ठीक है, सो एक बार इसका फ्लो चार्ट देख लेते हैं Hill Climbing Search का। सो फ्लो चार्ट एल्गोरिदम एक तरह से ही है, आप इसी फ्लो चार्ट को एल्गोरिदम की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। सो फ्लो चार्ट क्या है, सबसे पहले तो हम करेंगे evaluation of the initial state. So evaluate initial state, जो स्टार्टिंग स्टेट है आप उसी को ही इवेल्युएट करोगे। सो, अगर आपकी जो इनिशियल स्टेट है वो गोल स्टेट है, यस, अगर वो गोल स्टेट है तो सॉल्यूशन मिल गया and you are quitting the algorithm. अगर आप यहीं पे थे तो आपको यही सॉल्यूशन है। अगर ऐसा नहीं है तो आपको क्या करना है, करंट स्टेट को इनिशियल स्टेट से इनिशियलाइज करना है। So the current state now becomes the initial state. अब इसके बाद हमें क्या करना होता है, we have to apply operators. देखो इसमें ऑपरेटर वर्ड्स का यूज होता है। Operators are nothing but the new nodes. किसी भी ग्राफ की अगर हम बात करते हैं तो नई nodes. So apply operator O and get a new state. ठीक है, so operator are nothing but the nodes कि आप यहाँ पे थे, आपने कुछ कदम चल के आप दूसरी नोड पे पहुँच गए, तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे आप पहुँच रहे हो तो नया ऑपरेटर आपका बन गया। तो एक तरह से क्या हुआ, अब आपने करंट स्टेट के ऊपर कुछ ऑपरेटर लगाया और आपको नई स्टेट मिल गई। अगेन आपको क्या चेक करना है, अगेन आपको चेक करना है कि जो नई स्टेट है क्या वो गोल स्टेट है।
If yes then solution and quit. If no, अब ये वाला इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें आपको चेक करना है कि जो नई स्टेट मिली, मैं इसको एन एस से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, if N S is better than current state, जिसको मैं सी एस से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सी एस और न्यू स्टेट को N S. If new state is better than current state, if yes then current state is equals to new state, जो मैंने आपको यहाँ पे भी कहा था, ठीक है। If no then you have to, uh, apply more operators and continue, ठीक है। सो इस तरह से आपको ये पूरा एल्गोरिदम या फ्लो चार्ट इसका आप लिख सकते हो Hill Climbing Search का, ठीक है। सो अगर इसका हम एक सिंपल सा example देखते हैं, सो example मैं ले सकता हूँ यहाँ पे, अ, एट पजल प्रॉब्लम का भी ले सकता हूँ, कोई सा भी example आप ले सकते हो। सो लेट अस से एक सिंपल सा example हम लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास इनिशियल स्टेट ये दे रखी है, स्टार्टिंग स्टेट, ठीक है। सो लेट अस से 1 2 4 5 7 3 6 8। सो ये हमें स्टार्टिंग स्टेट दे रखी है। गोल स्टेट की अभी मैं आपको बात नहीं कर रहा हूँ कि हमें पता ही है कि क्या होती है इसकी गोल स्टेट। सो बेसिकली इसमें हम बता क्या रहे हैं कि कैसे हिल क्लाइंबिंग काम करेगा। सो हिल क्लाइंबिंग सिंपल और सिंपल क्या करेगा, आपकी अगली स्टेट को देखिएगा कि क्या वो प्रीवियस से बेटर है। सो लेट अस से इसके बाद तीन स्टेट्स आती हैं जिसकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू है, एक की है 4, एक की है 5 और एक की है 6। चाहे कोई सी भी तरीके का यहाँ पे मैट्रिक्स हो जिसकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू कम है उसको हम चूज़ कर लेंगे। अगर मैं ये मान के चल रहा हूँ कि अगली स्टेट की ह्यूरिस्टिक वैल्यू कम होनी चाहिए तभी वो प्रीवियस स्टेट से बेटर होगा, तो हम क्या करेंगे, we will choose this thing and simply इनको डिस्कार्ड कर देंगे। ऐसा नहीं कि आगे चल के अगर आपको इसमें सॉल्यूशन नहीं मिला तो आप बैक ट्रैक करोगे, नहीं, सिंपल ये डिस्कार्ड हो जाएगा। So that is hill climbing search. अब देखते हैं Hill Climbing Search की क्या-क्या limitations होती हैं। So now we will see the limitations of Hill Climbing Search. So basically तीन limitations हैं Hill Climbing Search की। पहला है जिसको हम बोलते हैं Local Maxima, then second we have is the Plateau, And third is known as the ridge. ठीक है, सो ये तीन limitations होती हैं Hill Climbing Search में। अब ये हैं क्या? सो देखो, Local Maxima क्या कहता है कि सपोज़ अगर आपके पास कुछ इस तरह से है, अब हिल क्लाइंबिंग में क्या होगा कि आप यहाँ से चलना शुरू करोगे, स्टार्टिंग स्टेट अगर ये है, आप चलते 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 आप इस वाली हिल के टॉप पे पहुँच गए, बट जैसे ही आप इधर आओगे आपका एल्गोरिदम स्टॉप हो जाएगा। सो एल्गो स्टॉप्स देयर। क्यों? क्योंकि आपको नीचे आना नहीं सिखाया गया, नीचे आना एल्गोरिदम ने नहीं लर्न किया, उसने सिर्फ एक ही डायरेक्शन में चलना लर्न किया है। तो यहाँ पे आके आपका एल्गोरिदम लर्न हो जाएगा और ये बन जाएगा पॉइंट आपका, एक तरह से आप इसको बोल सकते हो Local Maxima. अब इसलिए हमने शुरू में कहा था that it is a local domain search या लोकल सर्च एल्गोरिदम, जिसके पास पूरे डोमेन की नॉलेज नहीं है, सिर्फ अपने ही डोमेन की नॉलेज है। बट अगर इसके पास पूरे डोमेन की नॉलेज होती तो इसको पता होता कि there is still a high point present और better state is present. So that is the problem जिसको हम बोलते हैं Local Maxima, कि उसने करंट वाले हिल का देखा, वहाँ पे मैक्सिमम पे पहुँच गया, वहीं पे रुक गया, बट उसकी जो नेक्स्ट हिल है हो सकता है उसका टॉप उससे भी ज़्यादा ऊंचा हो। Then the second is plateau. Plateau क्या होता है कि सपोज कुछ इस तरह से है, ठीक है, सो हुआ क्या है कि यहाँ तक पहुँचा, इस वाले पॉइंट तक। अब उसके बाद उसने जब आगे देखना शुरू किया तो बहुत देर तक उसको हो सकता है एक प्लेन सरफेस मिले जहाँ पे कि आपकी जो नेक्स्ट वैल्यू है प्रीवियस वैल्यू के सेम ही आए, तो वो रुक जाएगा। So in this the algo gets the same value for some slots. So in this the algo gets same value for some time और same solution for some time. So इसको बोलते हैं Plateau. Then the third is ridge. Ridge का मतलब क्या है कि all successor gets the same value, बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम आपकी हाइट्स की सारी ही, uh, हिल्स हैं। So in this the, uh, algorithm results in all successor having same value. So these are the problems of Hill Climbing Search. So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe to our YouTube channel for more such tutorials. Thank you.